आश्विनस्य सिते पक्षे दशम्या तारकोदय सकालो विजयो नेय सर्व कार्यार्थ सिद्धये। भारत की भूमि शौर्य और वीरता का प्रमाण देने वाली पावन धरा है, जहां ज्ञान रूपी शास्त्र और शौर्य रूपी शस्त्र के पूजन का विशेष प्रावधान है। उसी विशेषता के मद्देनजर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ द्वारा हर साल शस्त्र पूजन किया जाता है। गौरतलब है कि 1925 में विजयादशमी के दिन ही RSS की स्थापना हुई थी।
विजयादशमी के पावन अवसर पर विशेष शस्त्र पूजन का आयोजन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ द्वारा हर साल किया जाता है। उसी श्रृंखला में इस साल भी विधिवत शस्त्र पूजन किया गया। गौरतलब है कि संघ की स्थापना 1925 में विजयादशमी यानी दशहरा के दिन हुई थी, जिसके चलते विजयादशमी पर शस्त्र पूजन का विधान है। इस दौरान संघ के सदस्य हवन में आहुति देकर विधि विधान से शस्त्रों का पूजन करते हैं। संघ के स्थापना दिवस कार्यक्रम में हर साल शस्त्र पूजन खास रहता है। इस विशेष मौके पर RSS के सदस्यों ने पथ संचलन किया और शस्त्र पूजन किया। नवरात्रि नारी पूजा व शक्ति का प्रकटीकरण का दिवस है, जहां इतिहास के पन्नों पर प्रकाश डाले तो पांडवों ने नवरात्रि की समाप्ति पर ही पुनर्शस्त्र धारण किए। दुनिया में शक्तिशाली की बात सब सुनते हैं, कमजोर की बात कोई नहीं सुनता। जंगल की आग में हवा भी सहयोग करती है, वही हवा दीपक को बुझा भी देती है। उन्होंने कहा कि यज्ञ, गाय, सज्जन शक्ति, मंदिर की रक्षा के लिए राम के रूप में युवा शक्ति की जरूरत थी। अंततः रावण के विरुद्ध विश्वामित्र द्वारा दशरथ से राम की मांग की गई। उस विषम परिस्थिति को देखते हुए राम ने प्रतिज्ञा की थी, निशाचरहीन करुमही। राम ने वनवासी समाज आदिवासियों को संगठित किया। उन्होंने शक्ति के प्रकारों की विवेचना करते हुए कहा कि शक्ति के 5 प्रकार आत्मा बल, बुद्धि बल, शारीरिक बल, शस्त्र बल और संगठन बल है। समाज में सभी देवियों ने शस्त्र को साथ रखा है। नारी हमेशा नर से श्रेष्ठ रही है। कार्यक्रम में स्वयंसेवकों ने दंड का प्रयोग तथा सूर्य नमस्कार भी किया। INBCN news के लिए मनीष टेमरे की रिपोर्ट।